कोशन डाइग्राम बैस कोशन है यहां पर हमें A, B, C, D लेबलिंग को फाइंड करना है वाट इंडिकेटS A to D in गीवन फिगर यह हाइड्रोपोनिक सेटप को रिप्रेजेंट कर रहा है जहां पर प्लान को ग्रो किया हुआ है कम्प्लेटली सोल फ्री कंडिशन में और यहां पर वाटर के अंदर न्यूट्रियंट सोलुशन डाल रखा है तो वाट A, B, C, D indicate in the given figure तो हम यहां पर A, A की अगर हम बात करें तो एक यहां पर एक ट्यूब को रिप्रेजेंट कर रहा है कि इसको रिप्रेजेंट कर रहा है ट्यूब को रिप्रेजेंट कर रहा है यहां पर एरेशन ट्यूब है यहां पर हम C की बात करें तो C यहां पर यह क्या है cotton plug है C यहाँ पर क्या है cotton plug है यहाँ पर C होगया cotton plug और D की हम बात करें तो D यहाँ पर क्या है nutrient solution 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 तो A यहाँ हम बात करें A cotton A cotton नहीं है तो यहाँ पर A नहीं हो गई है A. यहाँ पर एक funnel है, ट्यूब है, जिसके अंदर यहाँ पर क्या पोर किया जा रहा है, water and nutrients को पोर किया जा रहा है, B. क्या है, B. is a aeration tube, yes, ताकि इस solution में proper aeration दे सकें, तो यहाँ पर B. right है, C. क्या है, cotton, yes, D. क्या है, nutrient solution, तो बात करें यहाँ पर A, B, C, D में, तो यहाँ पर nutrient solution, D is a nutrient solution, तो यह भी नहीं होगा, if we talk about D option, A is a cotton, A cotton, नहीं है, तो यहाँ पर 15 में जो correct labeling है, वो किसके अंदर mention है, B option के अंदर, तो answer हो जाएगा, B.